इसका उपयोग कब्ज की समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है, मरीज को ये दिया जाता है। जैसे कि अगर किसी को कब्ज की समस्या लगातार कंटिन्यू बना रहता है और वो और भी कोई दवाई खा रहा है, उससे अगर उसे कोई भी रिलीफ नहीं मिलता है, तब डॉक्टर के द्वारा जो कब्ज की समस्या है उसे ठीक करने के लिए ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये काफ़ी अच्छा होता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं और इसका उपयोग किस प्रकार की दिक्कत या फिर किस प्रकार की कब्ज की समस्या रहती है या फिर कौन कौन सी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है, इसे यूज़ कैसे किया जाता है या फिर इसे कौन यूज़ कर सकता है, कौन नहीं यूज़ कर सकता है, इसका उपयोग क्या होता है, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। जैसे कि अगर किसी को कब्ज की समस्या रहता है या फिर काफ़ी लंबे दिनों से या फिर कई महीनों से अगर उसे लगातार कब्ज की समस्या कंटिन्यू बना रहता है और वो अदर कोई मेडिसिन और भी कोई दवा खा चुका है, उससे अगर उसे कोई भी रिलीफ आराम नहीं मिलता है, तब डॉक्टर के द्वारा कब्ज की समस्या को ठीक करने के लिए ये प्रिस्क्राइब किया जाता है, यानी मरीज को बताया जाता है लेने के लिए। जैसे कि ये काम क्या करता है, जो हमारे आंतों में पानी रहता है उसे ये सोख करके स्टूल को नरम बना करके बाहर निकालने में ये मदद करता है। और जैसे कि आपने देखा होगा, जब किसी को कब्ज की समस्या रहती है तो उसे स्टूल पास करते टाइम काफ़ी ज़्यादा दिक्कत की सामना करना पड़ता है। और कभी-कभी आपने देखा होगा कब्ज एसिडिटी के कारण उसके जो पेट में, अब पेट भी फूला फूला सा रहता है कब्ज के कारण, या फिर पेट में गुड़गुड़ाहट सा हमेशा बना रहता है, तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक कर देता है। ये काफ़ी अच्छा होता है, डॉक्टर के द्वारा ये काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि अगर किसी को कब्ज की समस्या रहता है तो आपने देखा होगा कि वो बराबर कंटिन्यू जो उसके पेट में कब्ज की समस्या कंटिन्यू बना रहता है, अगर वो शौच के लिए जाता है तो बराबर वो एक प्रकार से उसे बार बार कंटिन्यू, जैसे दिन में चार बार पाँच बार वो शौचालय के लिए हमेशा जाता रहता है। कब्ज के कारण उसे प्रॉपर जो उसका स्टूल है वो प्रॉपर पास नहीं होता है। तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये काफ़ी अच्छा होता है। ये इन सारी जो कब्ज से रिलेटेड समस्याएं रहती हैं तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक कर देता है। जैसे कि ये हमारे पेट को साफ रखता है और जैसे कि ये हमारे स्टूल को पतला करके यानी मुलायम करके बाहर निकालने का काम करता है। स्टूल को ये आसानी से बाहर निकालने का काम करता है, जिससे व्यक्ति को कोई भी दिक्कत कोई भी समस्या नहीं होता है। और जैसे कि ये हमारी आंतों को एकदम ठंडक बना के रखता है। चलिए अब हम आपको इसके यूज़ के बारे में बताते हैं, इसको यूज़ कैसे किया जाता है। जैसे कि ये आपको रात के टाइम यूज़ करने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। जैसे कि खाना खाने के बाद में इसे यूज़ करने के लिए डॉक्टर बताते हैं। जैसे कि खाना खाने के बाद में एक घंटा बाद में आपको लेने के लिए बताया जाता है डॉक्टर के द्वारा, यानी एक घंटा का जो टाइम होता है अरक फरक ये करके लेने के लिए बताया जाता है, यानी खाना खाने के बाद में एक घंटा बाद में ये लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो दवा का डोज होता है ये डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसकी दिक्कत और उसके एज और उसके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग ये मेडिसिन है जो लेने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। लेकिन अगर मरीज को दिक्कत ज़्यादा है तब इसे दिन में दो बार भी लेने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। एक गिलास पानी में एक चम्मच निकाल करके पानी के अंदर इसे अच्छे से चलाएं, उसके बाद में इसे तुरंत पी लें। एक गिलास पानी में एक चम्मच डाल के पीने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं, इसका क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि इसका कोई खास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, लेकिन किन्हीं किन्हीं लोगों में इसका जो साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, जैसे कि पेट में दर्द होना, पेट भारी भारी सा लगना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होता है। और जैसे कि पेट भरा भरा महसूस होना, पेट में ऐंठन जैसा महसूस होना, तो ये जो हमने आपको साइड इफ़ेक्ट बताया है ये किन्हीं किन्हीं लोगों में ये साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से आप मिलें, अपनी समस्या, अपनी दिक्कत और अपनी परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा उपयोग करें। कभी भी आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें।